मेरे पहरे देश वासियों, देश में आजहादी का अमरुत महोत्सव अब जन भागेदारी की नई मिसाल बन रहा है। कुछ दिन पहले 23 मार्च को सही दिवस पर देश के अलग-अलग कौने में अनेत समारो हुए। देश ने अपनी आजहादी के नायक नाईकाओं को याद किया, सरद्धापुर्वग याद किया। इसी दिन मुझे कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलबी भारत गैलेरी के लोकारपन का भी अवसर मिला। भारत के वीर क्रांतिकारियों को सरद्धान्जली देने के लिए ये अपने आप में बहुत ही अनूठी गैलरी है। यदि अवसर मिले तो आप इसे देखने जरूर जाईएगा। साथियों, अपरेल के महने में हम दो महान विपूतियों की जैन्ती भी मनाएंगे। इन दोनों ने ही भारतिय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा है। ये महान विपूतियां हैं महात्मा फुले और बाबा साब अमबेड कर। महात्मा फुले की जैन्ती 11 अपरील को हैं और बाबा साब की जैन्ती हम 14 अपरील को मनाएंगे। इन दोनों ही महापुरुशों ने भेदभाव और असमानता के खिलाप बड़ी लड़ाई लड़ी। महात्मा फुले ने उस दौर में बेटियों के लिए स्कूल खोले। कन्या शिशु हत्या के खिलाप आवाज उठाई। उन्होंने जल संकर से मुक्ति दिराने के लिए भी बड़े अभियान चलाए। साथियों महात्मा फुले की इस चर्चा में सावित्रबाई फुले जी का भी उलेक उतना ही जरूरी है। जन जन के श्रसक्ति करन के प्रयास किये। हमें बाबा साब आमबेड करके कारियों में भी महात्मा फुले के प्रभाव साब दिखाई देते हैं। वो कहते भी थे कि किसी भी समाज के विकास का आकलन उस समाज में महिलाओं की स्तिति को देख कर किया जा सकता है। महात्मा फुले, सावित्री बाई फुले, बाबा साब आमबेड करके जीवन से प्रेना लेते हुए, मैं सभी माता, पिता और अभिवावकों से अनुरोद करता हूं कि वे बेटियों को जरूर पढ़ाएं। बेटियों का स्कूल में दाखला बढ़ाने के लिए कुछ दिन पहले ही कन्या, शिक्षा, प्रवेश उत्सव भी शुरू किया रहा है। जिन बेटियों की पढ़ाई किसी वजह से छुट गई हैं, उन्हें दोबारा स्कूल लाने पर फोकस किया जा रहा है। साथियों, ये हम सभी के लिए सौभागी की बात है कि हमें बाबा साब से जुड़े पंच तिर्थ के लिए कार करने का भी आउसर मिला है। उनका जन्मस्थान महू हो, मुंबई में चैति भूमी हो, लंदन का उनका घर हो, नागपूर की दिक्षा भूमी हो, या दिल्ली में बाबा साहब का महापरी निर्वान स्थल, मुझे सभी जगहों पर, सभी तिर्थों पर जाने का सौभागी मिला है। मैं मन की बात के स्थोताओं से आगर करूँगा कि वे महत्मा फूले, सावित्री भाई फूले और बाबा साब अम्बेड कर से जुड़ी जगहों के दर्शन करने जुरूर जाए। आपको वहाँ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा।